नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है अमारे चैनल आयूरवेद रत्नमे दोस्तों तमाम तरह कि सब्जियों के बीच लौकी भी एक हरी सब्जी है जिससे लोग पका कर खाते हैं और उसका जूस बना कर भी पीते हैं लौकी के जूस में विटामिन सी, विटामिन बी, सोडियम आयरन और पोटेशियम पाया जाता है जो कॉलेस्टरॉल और फैट इनमें बहुत काम का होता है इसी कारण बहुत सारे लोग इस बात का समर्थन करते हैं कि यह जूस हमारे स्वास्ते के लिए बहुत फायदे मंद होता है तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लोगी की जूस के फायदे लेकर आएं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखे सबसे पहले वजन घटाने के लौकी का जूस किस तरह फायदे मन्द है अगर आपका वजन बहुत ज्यादा है और आपको लौकी का जूस वजन घटाने के लिए पीना है तो पहले लौकी के छिलके को छिल ले उसके बाद लौकी के पीसिस करें उसके बाद उसे पीस कर उसका जूस पनाएं और इस जूस को रोजाना पीजिए इससे आपका वजन बहुत जल्दी घट जाएगा क्योंकि इसके विटामिन के तत्वों के कारण हमारे शरीर की भूख नियांतरित रहती है और इसका सबसे जादा फाइदा हमें तब मिलता है जब हम इसे सूबा उटकर खाली पेट पियेगी उसके बाद अच्छे पाचन के लिए यानि की अच्छे डाइजेशन के लिए लौकी का जूस लौकी में पानी के अलावा फाइबर के तत्व भी होते हैं जिटके कारण हमारे शरीर के डाइजेशन पर बहुत अच्छा असर पड़ता है इसके साथ इस जूस को पीने से कॉंस्टिपेशन की बीमारी भी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है शरीर को ठंड़क दिने के लिए लौकी का जूस जैसा कि हमने बताये कि लौकी में पानी की बहुत मात्रा पाई जाती है इसकारण हम जब इसका जूस पीते हैं तो हमारे शरीर को बहुत ठंड़क मिलती है इसलिए कहते हैं कि लौकी के जूस को गर्मियों में सबसे ज्याता पीना चाहिए इसके अलावा अच्छी नीन के लिए भी लौकी बहुत फायदेमंद है अगर आपको रात को नीन नहीं आती है या आपकी नीन कुशी मिन्टों में तूट जाती है तो थोड़े तिल के तिल को लौकी के जूस में मिला कर उसे पीजिये कहा जाता है किस से पिनने से हमारी नीन की परिशानियां दूर हो जाती है इसके अपाद लौकी का जूस आपके हिर्दय के लिए भी बहुत उपयोगी है लौकी के जूस में मौझूद तत्वों के कारण हमारे शरीड का ब्लड प्रेशर संतुलित रहता है यानि की बैलेंस रहता है इसलिए हमारा दिल हमेशा स्वस्त रहता है इसलिए हिर्दय की रोगियों को लौकी का जूस जरूर पीना चाहिए स्वस्थ लिवर के लिए Ayurved के चिकित्सक कहते हैं कि लॉकी के जूस के तत्कों से हमारा लिवर भी बहुत स्वस्थ रहता है इसलिए अपने लिवर को मजबूत बनाने के लिए इसे रोजाना पिना चाहिए ब्यूटी के लिए भी हम लॉकी को यूस कर सकते हैं लौकी के जूस से हमारे सौन्दरे पर बहुत अच्छा असर पड़ता है जैसे कि लौकी का रस बालों के लिए बहुत अच्छा होता है अगर हम रोज सुबा लौकी का जूस पिएं तो हमारे बाल ज्यादा दिन तक काले रहते हैं और समय से पहले ये सफेद नहीं पढ़ते हैं स्किन के लिए लौकी का रस लौकी के जूस से हमारा शरीर पूरी तरह से साफ हो जाता है जिसका असर हमारी तवचा पर पड़ता है हमारा चहरा दाग से दूर रहता है और हमेशा ही एक चमक और कोमल निखार हमारी तुछा पर दिखता है आप लौकी को अपने स्किन पर लगा भी सकते हैं बालों के लिए आप लौकी और आउले का जूस यूज कर सकते हैं इसके लिए लौकी और आउले के जूस को समान मातरा में मिला दें अब आप इसे अपने बालों पर लगा सकते हैं और थोड़ी दिर बाद अपने बालों को धोलें इस नुसके से अगर आपके बालों में रूसी यानि की डेंडरफ है तो उससे आपको छुटकारा मिलेगा सफेद बालों के लिए भी लौकी का जूस आप इस तरह से बना सकते हैं सबसे पहले लौकी के जूस और तिल के तेल को समान मातरा में मिला लीजिए इसे अपने बालों पर तकरीमन दो घंटे के लिए लगा कर छोड़ देजिए उसके बाद बालों को अच्छी तरह से धोलीजिए तिल के तिल के बदले अगर आप चाहें तो जैतून के तेल यानि की ओलिव ओल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं लौकी से आप फेस पैक भी बना सकते हैं इसके लिए सबसे पहले खेरे और लौकी को छील कर उसे जाली करें यानि की उसे ग्रेड कर लें अब इसमें थोड़ा सा बेसन मिला लें एक चम्मच योगार्ट भी आइड कर लें इसे अच्छे से मिला कर अपने चेहरे पर लगा दें और 20 मिनट के बाद अपना चेहरा हलके गरम पानी से धोलें इस तरह के फेस पैक से आपकी त्वचा में निखार आएगा और आप ज्याधा सुन्दर दिखेंगे लौकी का जूस एक ऐसी चीज है जिसमें आयरुविधी चिकित्सकों ने वजन घटाने के लिए सबसे अच्छा तरीका बताया है लौकी अपने कम केलेली तत्मों के कारण जाना जाता है और इसके कारण इसे खाने या इसका जूस पीने से हमारा वजन काफी कम हो जाता है लेकिन दोस्तों इन सब नुस्कों का अभ्यास करते वक्त एक बात का ध्यान जरूर रखेगा कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी लौकी का जूस थोड़ा से भी कड़वा है तो उसे बिल्कुल न पिये कड़वे लौकी के जूस से हमारी सेहत और शरीर पर काफी हानिकारक प्रभाव पड़ता है इसके अलाबा हमें उल्टियां भी हो सकती है और कई बार तो ये जानलेवा भी साबित हो चुका है अगर गलती से भी आप या आपका कोई परिचित कड़वी लौकी के जूस को पी लेता है तो ध्यान रखकर जल्दे से जल्दी किसी डॉक्टर से अपना च्यागब या इलाज करवाना मत भूलिएगा दोस्तों इन हानियों को ध्यान में रखते हुए उचित मात्रा में लौकी के जूस को पी कर उसके फायदे उठा सकते हैं दोस्तों कैसे लगी लौकी से जुड़ी हुई ये जानकारी हमें कमेट में ज़रू बताईए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी बंटी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हमागे भी आपसे मिलेंगे इसी तरह की कुछ स्वास सम्मधनी जानकारियों के साथ तब तक रिदिजे हमें इजाजत अपना खयाल रखिये नमस्कार